अलो, वेलकम तो अल अफ यू, इन दिस ओनलाइन सेशन अफ आयोक्सी एडुकेशन, चलिए तो शुरू करते हैं आज का हमारा डिसकरजन, फादर सतन स्वामी, रिसेंटली ये नाम हम सभी ने नीज में सुना, सतन स्वामी एक जी सूइट प्रीस्ट एंड ट्राइवल राइ एक्टिविस्ट थे, तवियत खराब होने के चलते, एंड हाई कोट के इंटर्वेंशन के बाद, वर 30 मई 2021 से ही नवी मुंबई के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमेट थे, 30 मई को ही उनकी कुरोना रिपोर्ट पॉजिटिव वी आई, जिसके कारण परिशानी और बढ़ी, 3 जुलाई के करीब सुबह साड़े 4 बजे उन्हें कार्डिक अरेश्ट आया, चरल सब्दों में इसका मतलब होता है जब अचानक हिरदय काम करना बंद कर दे, जिसके बाद से ही वह वेंटिलेटर में थे, 5 जुलाई को दुफैर में करीब देड बजे उनकी और यह एक पोस्ट कोविड अफेक्ट भी है, तो कौन है सतन स्वामी, क्या काम करते थे, क्यों इन्हें अरेश्ट किया गया, NIA ने क्या चार्शेट फाइल की, यह सभी चीजे हम समझेंगे, लेकिन यह सब अच्छे से समझने के लिए, हमें इतिहास में जाके, दो की प्रिप्रेशन कर रहें, तो आप हमारा एप डाउनलोड कर लिए, एंड हमारा टार्गेट 2021 बैच भी जॉइन कर लिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं सारी, हिस्ट्री परने से पहले, एक बात हमें हमेशा हमारे दिमाग में होना चाहिए, कि कल्ट्र इंडिया हमेशा से एक नेशन रहा है, अगर हम पॉलिटिकल बाउंडरी की बात करें, तो वो थ्रो आउट हिस्ट्री चेंज होती रही है, इतिहास में कई बार पॉलिटिकल वे में भी इंडिया एक रूल में आया है, फॉर एक्जामपल मॉर्यन एंपायर, अंडर अशोक इंडिया दि ग्रेट, मॉर्डन हिस्ट्री की बात करें, आफ्टर इंडिपेंडेंस की, तो आयरन मैन ओफ इंडिया सरदार बललब भाई पटेल, एवम अनेक सरदंता सिनानी की वज़े से, प्रिजेंट इंडिया यॉनाइटेड हुआ, हम रीजनल हिस्ट्री पढ़ते है और इसमें प्राउड भी फिल करते हैं, बट जो हमारी प्रिजेंट आइडेंटिटी है, वह सिर्फ एक है, जो कि क्या है इंडियन, तो हमेशा इस बात को हमें ध्यान में रखना चाहिए एंडियो मराठा वार और अंगल मराठा युद्ध, जैसे जैसे मुगल एंपाय डिकलाइन होता जा रहा था, वैसे वैसे मराठा की पावर बढ़ती जा रही थी थर्ड बेटल और पानीपत में एहमद शाह अबदाली के हातों हार के बाद परिस्तिती बदली परन्तु बहुत ही कम समयन में मराठा ने अपनी पावर फिर बना ली उसके बाद होता है थर्ड अंजलो मराठा वार और युद्ध के परिणाम सरूप पेशवा की हार हुई बट इसमें एक इंपोर्टेंट बात थी जिसका कनेक्शन हमारे आज के डिसकसन से है वो क्या थी बैटल अफ कोरे गाउं बैटल अफ कोरे गाउं एंजलो मराठा वार के अंतिम चरंड के युद्ध में से एक थी जिसके परिणाम सरूप पेशवा का डॉमिनेशन खतम हो गया एवं ब्रिटिश वावर बढ़ी भार के इतिहास में हमें बहुत से अन्वांटेट शोशल इस्ट्रक्शर देखने को मिले हैं उसमें से एक इंपोर्टेंट है कास्ट सिस्टम और अगर हम स्पैसिफिक वे में कहें तो अन्टचिबिलिटी इंडिपेंडेंट इंडिया में हमने काफी हद तक इसमें सुधार देखे हैं पर कुछ इंसिडेंट आज भी हमारे सामने ऐसे निउज में आते हैं जिसकी वज़े से हमें समझ आता है कि पूरी तरह से हम अभी भी इसे खतम नहीं कर पाए हैं ब्रिटिश आर्मी ने इंडिया की इसी कमजोरी का फाइदा उठाते हुए और डिवाइड और रूल पॉलिसी को अपनाते हुए दलिट सोल्जर्स को पेशवा की सैनक के खिलाव युद्ध में खड़ा किया पेशवा आर्मी उस समय अपरकास्ट डॉमिनेटेट थी जिस कारण ना चाहते हुए भी इस युद्ध को अपरकास्ट वर्सिस दलिट देखा जाने लगा वह युद्ध जो ब्रिटिश वर्सिस मराथा था कुछ लोगों की नजरों में अपरकास्ट वर्सिस दलिट हो गया 2018 में भीमा कोरेगाउं बैटल की 200 वी वर्सिकार्ट मनाई गई जिस दोरान हिंसा देखने मिली तो ये था थर्ड एंड जिलो मराथा वर एंड बैटल ओफ कोरेगाउं का इतिहार अब हम अपनी प्रिजेंट न्यूज में वापस आते हैं पादर सेतिन स्वामी एक जिस्वीट प्रीष्ट और ट्राइवल राइट एक्टिविस्ट थे जो की जारकंड में ट्राइवल राइट के लिए करीब पिछले 30 सालों से काम कर रहे थे आदिवासी गुरुप के लिए बहुत सारी मुद्दों पर उन्होंने आवाज उठाई जैसे की लेंड फॉरेस्ट एंड लेवर राइट उधारन के तौर में उन्होंने 5th schedule के proper implement ना होने पर अपनी आवाज उठाई जिसमें ट्राइवल कम्यूनेटी के welfare protection के लिए tribes advisory council बनाने का जिक्र है पर अभी भी हमारे सामने एक question है कि NIA ने इन्हें custody में क्यों लिया और किस case में लिया तो अभी हमने जाना भीमा कोरे गाउं case या इलगार परिशत case 2018 के बारे में तो इसी case के संबन्द में National Investigation Agency NIA ने सतन स्वामी के साथ साथ करीब 16 और लोगों को arrest किया और आरूप लगाया कि सभी के संबन्द band माविष्ट CPI माविष्ट से है सतन स्वामी के घर की तलाशी ली गई और NIA ने कहा कि सतन स्वामी माविष्ट के डर में थे and actively involved थे and इन्हें माविष्ट से funding भी मिलती थी ये सभी NIA के लगाय हुए आरूप थे सतन स्वामी ने अपनी सफाई में कहा कि जो allegations उन पर लगाय जा रहे हैं वो निराधार है and जिस computer के basis में NIA ये सारी बाते कर रहा है उस computer में ये details plant किये गए हैं और उससे इनका कोई संबंद नहीं है सतन स्वामी ने ये भी कहा कि वो कभी भीमा करेगाओं में थे ही नहीं सतन स्वामी की death के बाद बहुत से tweets कियेगा शोशल मीडिया में जिसमें से कि हमारे entry के लिए एक जो important tweet था वो United Nation की body human rights body की तरफ से था जिसे बाद में Ministry of External Affairs ने जवाब भी दिया Ministry of External Affairs ने अपनी जवाब में कहा कि Indian authorities act against violation of law not against legitimate exercise of rights तो ये थी पूरी details सतन स्वामी की death and भीमा कोरेगाओं case and third Angelo Maratha wars related and जल्दी मिलते हैं हमारे next topic के साथ झाल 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 करिवाذा झाल झाल